Hello everyone, we are making choco chilli tarts. Let's start. पहले हम Bourbon biscuits लेंगे, उसे Grind करेंगे मिक्सी में। Then we are adding melted butter in it. अच्छे से मिक्स करेंगे और tart tin में डालेंगे। अच्छे से स्प्रेड करना है इसको ताकि ये एजेस पे और बेस पे अच्छे से स्मूथली फैल जाए। इसके लिए आप आ, किसी बाउल या स्पून का यूज़ भी कर सकते हैं। मैं स्पैचुला से इसको फ्लैट कर रही हूँ। अच्छे से पूरे tin में हमें इसे फैलाना है और सेट करेंगे हम इसे फ्रीज फ्रिज में 30 मिनट्स के लिए। वॉल्स पे भी हमें अच्छे से इसको स्प्रेड करना है और सेट हो जाने के बाद ये कुछ इस तरह दिखेगा। सो, चलिए नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट करते हैं। ये सेट हो चुका है अच्छे से। अब हम इसमें हमारा गनाश ऐड करेंगे जो कि मिल्क और चॉकलेट का क्रीम और चॉकलेट का कॉम्बिनेशन है। हमारा गनाश रेडी है जो मेल्टेड फॉर्म में है। Just because we are making choco chilli tarts, तो इसमें मैं थोड़ा सा chilly powder ऐड करूँगी। मेल्टेड फॉर्म में है, हल्का सा गुनगुना सा है और मैं इसमें अब chilly powder ऐड कर रही हूँ। Then अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे तो हमें एक हल्का सा जो चिली का एंड में टेस्ट आएगा वो बहुत अच्छा लगता है, स्वीट स्वीट चॉकलेट के साथ हल्का सा चिली फ्लेवर। अच्छे से मिक्स करके मैं इसे tart में पोर कर दूँगी और अच्छे से स्प्रेड कर देंगे ताकि ये पूरे हमारे जो क्रस्ट हमने बनाया है चॉकलेट बिस्किट्स का, बर्बन्स का, उसमें अच्छे से सेट हो जाए। आपके पास अगर बर्बन्स नहीं हो तो आप कोई भी बिस्किट ले सकते हैं, लाइक डाइजेस्टिव या मैरीगोल्ड बिस्किट, जो भी आपको इजीली अवेलेबल हो जाए। अब इसे सेट कर, चॉकलेट गनाश डालने के बाद हम इसे सेट करेंगे कम से कम चार घंटे के लिए, या ओवरनाइट भी सेट कर सकते हैं ताकि अच्छे से सेट हो जाए। सेट होने के बाद फिर हम इसे कट करेंगे। सो, मैं अच्छे से स्प्रेड करके गनाश को इसे फ्रिज में रखूँगी सेट होने के लिए। तो इसे जब भी आप सर्व करें ठंडा ठंडा सर्व करें। हमारा tart रेडी है। आप इसे चाहें तो आइसक्रीम स्कूप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Thank you everyone. Please like, share and subscribe our channel. Recipe आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी।